दोस्तों, आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ यह है कि bihar police constable के सिलेबस में बदलाव किया गया है। तो क्या बदलाव हुआ है इसके बारे में आप लोगों को पूरे डिटेल्स में बताएंगे। आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, दिनांक पटना है, इसके बाद है 2 फरवरी 2021 दिनांक मंगलवार को अपराह्न साढ़े चार बजे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी की अध्यक्षता में बैठक हुआ था। कैबिनेट का यहाँ पर डिसीजन है। तो चलिए bihar police constable से संबंधित देख लीजिए, नीचे दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है 17 नंबर पॉइंट में bihar police की जो वैकेंसी आती है, बिहार में जो पुलिस है गृह विभाग के अंतर्गत है और गृह विभाग के अंतर्गत ही bihar police constable की वैकेंसी आती है। 17 नंबर पॉइंट में यहाँ पर स्वीकृत है, यानी स्वीकृत कर लिया गया है। अब इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा, फिर आपको क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले है bihar police में सिपाही के पद पर सीधी भर्ती। bihar police की जो डायरेक्ट वैकेंसी आती है, इस बार 2020 में 8415 पदों पर वैकेंसी दिया गया है, तो उससे रिलेटेड है यहाँ पर सीधी भर्ती हुआ, यानी जो वैकेंसी डायरेक्ट दी जाती है उससे रिलेटेड। चयन प्रक्रिया हेतु आयोजित की जाने वाली लिखित परीक्षा के पाठ्यक्रम में संशोधन के संबंध में, लिखित परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है उसमें संशोधन किया गया। थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लीजिए। बिहार में जो है bihar police की जो वैकेंसी आ रही है, एग्जाम बेस पे जो सिलेक्शन हो रहा है 2010 से, इससे पहले इस एग्जाम के थ्रू नहीं होता था सिलेक्शन। 2010 से एग्जाम लेना शुरू हो गया और एग्जाम में टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आप सबसे पहले आपको एग्जाम देना पड़ेगा, फिर फिजिकल टेस्ट होता है और उसके अकॉर्डिंग सिलेक्शन होता है। और 2017 में क्या किया गया, सिलेबस में फिर संशोधन किया गया। संशोधन यह किया गया कि सबसे पहले एग्जाम होगा, एग्जाम में टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। निगेटिव मार्किंग bihar police के एग्जाम में कभी भी नहीं है। टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा और जो भी वैकेंसी रहेगा, मान लीजिए 10,000 वैकेंसी है तो 5 गुना अभ्यर्थी को 50,000 कैंडिडेट को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। अब जो फिजिकल देने आएंगे तो यहाँ पर क्या किया गया कि मेरिट लिस्ट जो तैयार किया जाएगा फिजिकल में मार्क्स के अनुसार, और इसके लिए टोटल 100 अंक निर्धारित कर दिया गया 2017 से। 50 अंक दौड़ के लिए हो गया, 25 अंक गोला फेंक के लिए और 25 अंक ऊंची कूद के लिए। अब इसमें आपका जितना अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा उस अकॉर्डिंग आपका मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। टोटल 100 अंक हो गया, यह हो गया 2017 से। फिर 2018 में क्या किया गया, फिर सिलेबस में बदलाव किया गया। 2018 में क्या कर दिया गया था कि हिंदी, इंग्लिश और जीके, इधर भाषा पेपर रहेगा और दो विषय आपको चूज भी करना रहेगा। 50 अंक सभी के लिए रहेगा, 50 क्वेश्चन, और 50 क्वेश्चन ऑप्शनल था कि इसमें से दो विषय आप कोई भी चूज कर सकते हैं, गणित हो गया, इतिहास, भूगोल, साइंस, इस सभी विषय से कोई दो विषय आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। 2018 में इस तरह से सिलेबस किया गया। लेकिन हुआ क्या कि 2018 का जो वैकेंसी है उसको कैंसिल कर दिया गया। एडमिट कार्ड भी जारी किया गया था लेकिन एग्जाम नहीं लिया गया। एग्जाम से 10 दिन पहले इस वैकेंसी को कैंसिल कर दिया गया। अब फिर 2019 में वैकेंसी दिया गया, 11,880 पदों का वैकेंसी दिया गया। यहाँ पर डिटेल्स इसलिए बता रहा हूँ कि फिर आपको समझ में आ जाएगा और थोड़ा बहुत आपको जानकारी भी रहेगा किस तरह से ऐसा हुआ था। 2019 में 11,880 पदों पर वैकेंसी दिया गया। अब इसमें क्या हुआ कि जो पुराना 2018 का सिलेबस था उसको फिर से चेंज कर दिया गया 11,880 पदों का। पहले वाला जो सिलेबस था 2017 में जो सिलेबस था उस पर फिर 2019 का सेम किया गया। 2019 में जो वैकेंसी दिया गया इसमें अब क्या कर दिया गया कि टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, सभी विषय से मिक्स, हिंदी हो गया, मैथ हो गया, साइंस जी के सभी विषय से मिलाकर 100। 2018 में ऑप्शनल था, यानी दो विषय आपको चूज करना था। 2019 में ऐसा नहीं था, 120 और इसका एग्जाम भी बिल्कुल लिया गया। अब इसमें क्या था कि मेरिट लिस्ट जो है फिजिकल में मार्क्स के अनुसार अभी तैयार किया जा रहा है। ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों का भी फिजिकल लिया गया है, तो फिजिकल में मार्क्स के अनुसार ही मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। पचास अंक दौड़ के लिए है, पच्चीस अंक गोला फेंक के लिए और पच्चीस अंक ऊंची कूद के लिए, टोटल एक सौ अंक हो गया। अब 2020 में जो वैकेंसी दिया गया उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है, 2019 के अकॉर्डिंग ही एग्जाम लिया जाएगा। 2020 की जो वैकेंसी है चौरासी सौ पंद्रह पदों का। अब चलिए यहाँ पर फिर से आते हैं। यहाँ पर दिया हुआ बिहार पुलिस में सिपाही के पद पर सीधी भर्ती चयन प्रक्रिया हेतु आयोजित की जाने वाली लिखित परीक्षा के पाठ्यक्रम के संशोधन में अभी का क्या पाठ्यक्रम है देख लीजिए। 2020 में जो वैकेंसी आई है इसमें टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से है 20 क्वेश्चन लगभग हिंदी और इंग्लिश मिलाकर भाषा पेपर से पूछा जाएगा, 10 क्वेश्चन मैथ से पूछा जाएगा, इसके बाद है 30 क्वेश्चन साइंस से पूछा जाएगा और 40 क्वेश्चन जीके से। इस तरह से मिलाकर टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन का स्तर क्या रहेगा, बारहवीं लेवल का। साइंस बिल्कुल बारहवीं लेवल तक का पूछा जाता है, मैथ में भी कैलकुलस पूछ दिया जाता है, इंटीग्रेशन डिफ्रेंसिएशन, इस तरह से बारहवीं लेवल का भी क्वेश्चन पूछा जाता है साइंस मैथ में बारहवीं लेवल तक का। और हिंदी में क्या होता है कि हिंदी में व्याकरण का कुछ ही क्वेश्चन रहता है, हिंदी साहित्य से क्वेश्चन पूछ दिया जाता है बारहवीं लेवल पर बिल्कुल। अब फिर से आज के कैबिनेट में डिसीजन यहाँ पर लिया गया कि जो सिलेबस है उसमें संशोधन किया जाएगा। तो क्या संशोधन होगा इसके बारे में यहाँ पर क्लियर नहीं है। जब तक ऑफिशियल नहीं आता यहाँ पर हम आप लोगों को कुछ यहाँ पर कंफर्म नहीं बता सकते हैं। जब ऑफिशियल आएगा तो हम आप लोगों को जो भी जानकारी देते हैं बिल्कुल ऑफिशियल देते हैं। तो कल इसका गैजेट जारी होगा, इसके बाद हम आप लोगों को पूरे क्लियर बताएंगे कि क्या इसमें संशोधन हुआ है। अभी आप यही मानकर चलिए कि जो सिलेबस है सिलेबस में यहाँ पर संशोधन किया गया। हो सकता है कि ऑप्शनल सब्जेक्ट जोड़ा गया हो या फिर क्वेश्चन का लेवल जो है बारहवीं लेवल का है उसको टेंथ किया गया होगा, तो ये कल पता चलेगा। तो कल इसका गैजेट जारी होगा, फिर हम आप लोग को एक और वीडियो बना कर देंगे कि इसमें ये सिलेबस में बदलाव हुआ है। और अभी जो 2020 में वैकेंसी आई है, 2020 में जो विज्ञापन जारी हुआ था उसके अकॉर्डिंग जो है 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा बारहवीं लेवल तक का, और 14 मार्च 2021 एवं 21 मार्च 2021 को एग्जाम निर्धारित है। तो अगर इस सिलेबस में बदलाव होता है तो कल हम आप लोगों को इसके बारे में पूरे डिटेल्स में बता देंगे। तो अभी आप यही मानकर चलिए कि सिलेबस में बदलाव हुआ है। क्या बदलाव हुआ यहाँ पर कंफर्म नहीं लिखा गया है। कैबिनेट में जो डिसीजन होता है इसमें सिर्फ यही लिखा रहता है कि जो सिलेबस में संशोधन यहाँ पर हुआ है उसको स्वीकृत कर लिया गया, और इसके लिए एक अलग से गैजेट जारी होता है और उसमें पूरे डिटेल्स में दिया हुआ रहता है कि क्या संशोधन हुआ है। तो कल इसके बारे में पता चलेगा, तो कल हम आप लोगों को इसका अपडेट दे देंगे।